moksh prapti के लिए ज़रूरी नहीं कि बड़े बड़े नियम पालन किए जाए, तब ध्यान साधना की जाए। कभी कभी मोक्ष छोटी छोटी बातों को समझने और जीवन में उतारने पर भी हासिल हो सकता है। तो जानते हैं बत्तीस आगमों में पहला आगम आचारांग सूत्र में moksh prapti के आसान और सरल उपायों के बारे में। तो पहला है, जैसे हम जीना चाहते हैं मरना नहीं चाहते, वैसे ही हर जीव जीना चाहता है, मरना कोई नहीं चाहता। दूसरा, जैसे हम सुख की चाह रखते हैं, दुख नहीं चाहते हैं, वैसे ही हर जीव सुख चाहता है, दुख कोई भी नहीं चाहता। तीसरा, हमें किसी भी जीव को नहीं मारना, नहीं सताना, नहीं डराना धमकाना, कष्ट नहीं देना, बंदी नहीं बनाना, गुलाम नहीं बनाना चाहिए। किसी जीव से जोर जोर जबरदस्ती नहीं करनी चाहिए। चौथा, किसी कारण से या अकारण से ऐसा कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए जिससे जीवों की हिंसा हो। पांचवा, जीवों का प्राण हरण करना हिंसा तो है ही, साथ ही उनके प्राणों की चोरी भी है, अदत्त दान भी है। छठा, किसी सचेतन की सचेतना अस्वीकार करना अर्थात उसे अजीव मानना अभ्याख्यान दोष है, अर्थात उसकी सत्ता पर झूठा दोषारोपण करना है। दूसरे की सत्ता को अस्वीकार करना अपनी आत्मा को ही अस्वीकार करने जैसा है। जब हम सातवां, जब हम पृथ्वी का या अपकाय की हिंसा करते हैं, यानी पृथ्वी के जीवों की और पानी के जीवों की हिंसा करते हैं, तो उनके आश्रित रहने वाले अन्य प्राणियों की हिंसा भी अपने आप हो जाती है। आठवां, अग्नि का स्पर्श पाकर कई सूक्ष्म छोटे बड़े प्राणी मर जाते हैं, इसलिए जो अग्निकाय की हिंसा करते हैं वे दूसरे जीवों की हिंसा भी करते हैं। नौवां, हिंसा वृत्ति हमारी अबोधि के कारण होती है, अर्थात हिंसा ज्ञान, दर्शन और चारित्र बोधि की अनुपलब्धि का कारण होती है। दसवां, चिकित्सा के निमित्त भी किसी भी प्राणी का वध नहीं करना चाहिए और ना ही सताना चाहिए। ग्यारहवां, दूसरे के सुख को लूटकर स्वयं का सुख या अपना सुख नहीं चाहना चाहिए और ना ही आरंभ समारंभ और परिग्रह करना चाहिए। बारहवां, जब हम भीतर देखते हैं तो अपनी आत्मा के दर्शन करते हैं और जब बाहर देखते हैं तो दूसरे जीवों में भी परमात्मा या आत्मा के दर्शन होने चाहिए। तेरहवां, जब हम किसी भी जीव की हिंसा करते हैं तो पहले अपने आप की हिंसा करते हैं, अपने आत्मगुणों की हिंसा करते हैं।
चौदवा, जीवों के प्रति अनुकंपा का विकास होते ही आरंभ, परिग्रह, आसक्ति, कषाय, तृष्णा, सत्ता की कामना सब अपने आप छूटने लगते हैं और जीवन में संयम आ जाता है। ऐसा समझकर किसी का अप्रिय नहीं करना चाहिए, किसी को दुख नहीं पहुंचाना चाहिए। तो आचारांग सूत्र के अनुसार इस प्रकार का विवेक रखने से अनुकंपा का विकास करके मोक्ष का मार्ग प्रशस्त किया जा सकता है। तो ये थे मोक्ष प्राप्ति के सरल उपाय। कितने लोग इन उपायों का पालन करते हैं कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।